नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो हाल ही में ISRO यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने एक बड़ी घोषणा की है कि वो भारत के अंदर 100 से भी ज़्यादा Atal Tinkering Labs को अडॉप्ट करने वाले हैं। नाउ यहाँ पर हमारे लिए ये काफ़ी अच्छा मौका बन जाता है ये जानने के लिए कि असल में ये Atal Tinkering Labs क्या होती हैं, जिनको कि हम शॉर्ट में ATL कहते हैं। ऑल्सो इसी के साथ हम बात ये भी करेंगे Atal Tinkering Labs जिस पर्टिकुलर प्रोग्राम के अंडर शुरू किया गया है which goes by the name of Atal Innovation Mission, ये क्या होता है इसके बारे में भी बात करी जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। अपनी क्वेरीज आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। StudyIQ ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store और ऐप पे आपकी यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए कई सारे कोर्सेज लॉन्च किए गए हैं, जिसमें एक खास कोर्स है पास्ट Prelims डिस्कशन का, जिसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। तो यदि आप आने वाले यूपीएससी के Prelims की तैयारी कर रहे हैं जो कि जून 2021 में तय किया गया है, तो इस कोर्स को डेफिनेटली बाय कीजिएगा। It can be a game changer for you. All right, before we begin, सबसे पहले हमें AIM यानी कि Atal Innovation Mission के बारे में जानना होगा। Atal Innovation Mission असल में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा शुरू किया गया था सन 2015 में, और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक flagship इनिशिएटिव है in order to promote a culture of innovation and entrepreneurship in the country. यानी कि हम चाहते हैं कि भारत में उद्यमिता और जो है आविष्कार को बढ़ावा मिलना चाहिए, उसको प्रोत्साहन मिलना चाहिए, और इसी के चलते Atal Innovation Mission को लॉन्च किया गया था। आप देख सकते हैं ये वाला एक पोस्टर है Atal Innovation Mission का, बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा हुआ है वी स्टार्ट स्टार्टअप्स, यानी कि हम स्टार्टअप्स को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, और ये नीति आयोग के द्वारा शुरू किया गया था। आज की डेट में Atal Innovation Mission एक बहुत ही सक्सेसफुल मिशन की तरह काम कर रहा है। Atal Innovation Mission के अंतर्गत बेसिकली इनका टारगेट ये था कि हम एक ऐसा अम्ब्रेला स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं जिसके तहत हम पूरे देश भर में एक इनोवेशन इकोसिस्टम जो है उसको ओवरसी कर सकें और इनोवेशन इकोसिस्टम को रेवोल्यूशनाइज भी कर सकें, उसमें हम काफ़ी बड़े-बड़े बदलाव भी ला सकें। इसी Atal Innovation Mission के तहत कई सारी पहलें हैं जो कि गवर्नमेंट के द्वारा ली गई थी। इसमें मैं आपके साथ चार पांच चीज़ें डिस्कस करूंगा, लेकिन बहुत ही ब्रीफली। सबसे पहला जो था Atal New India Challenges, it was basically taken up to foster the product innovations, यानी कि कोई ऐसा प्रोडक्ट जिसमें कोई नया आविष्कार हुआ हो उसको हम यहाँ पे सामने लाना चाहते हैं। It aligns them to the need of various ministries. So जो अटल न्यू इंडिया चैलेंज है, it basically deals with product innovations. इसके बाद अटल इनोवेशन इंक्यूबेशन सेंटर्स थे। इसमें क्या था कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई बड़ा इंस्टीट्यूट है, कोई बड़ा कॉलेज है, कोई बड़ा रिसर्च डिपार्टमेंट है, वहां पर अटल इंक्यूबेशन सेंटर को बनाया जाएगा जिसको स्पॉन्सर किया जाएगा AIM के द्वारा, और वहां पर जो वर्ल्ड क्लास स्टार्टअप्स हैं उनको किसी ना किसी तरीके से खड़ा करने की कोशिश की जाएगी। सो, इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है आईआईटी मद्रास, वहाँ पर भी सेम एक एआईसी के नाम से सेंटर खोला गया है, जहाँ पर यदि कोई कुछ बच्चे मिलकर अपना स्टार्टअप खोलना चाहते हैं तो वो खोल सकते हैं, उनको सपोर्ट मिलेगी फ्रॉम दी एआईसी। इसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट जो पहल ली गई थी एआईएम के under, that was the mentor India campaign. ये एक नेशनल मेंटर नेटवर्क है जो कि लॉन्च किया गया था और इसमें आपने क्या किया कि there was collaboration with the corporates and with the public sector so that हम सभी के सभी जो इनिशिएटिव्स हैं उनको सपोर्ट कर सकें। इसमें क्या होता है, मान लीजिए जैसे एआईसी के अंतर्गत ही कुछ बच्चे हैं जिन्होंने एक स्टार्टअप शुरू किया है, लेकिन उनको मेंटरिंग की आवश्यकता है, तो मेंटर इंडिया कैंपेन के तहत उनको कहीं ना कहीं से या तो किसी प्राइवेट सेक्टर से या किसी पब्लिक सेक्टर से कोई ना कोई इंसान आएगा जो कि इनकी मेंटरिंग कर सकेगा। सो ये कहीं ना कहीं दोनों चीज़ें जुड़ी हुई हैं जो कि अगेन एआईएम के तहत ही शुरू किया गया था। पहल नंबर चार अराइज, जिसका फुल फॉर्म है Atal research and innovation for small enterprises. It stimulates research and innovation in the MSME industry. तो जो अराइज मिशन था ये पर्टिकुलरली शुरू किया गया था एमएसएमई उद्योगों के लिए, ताकि वहां पर भी हम जो रिसर्च है और जो इनोवेशन है उसको बढ़ावा दे सकें। फाइनली था AIM I CREST, again the fifth particular initiative under AIM. It is incubator capabilities enhancement programme जो कि फोकस करता है ऑन क्रिएटिंग हाई परफॉर्मेंस स्टार्टअप्स। कुछ ऐसे स्टार्टअप्स जिनको ज़्यादा हेल्प चाहिए, जिनको ज़्यादा जो ज़्यादा हाई परफॉर्मिंग स्टार्टअप्स हैं, अगर हमें ऐसे स्टार्टअप्स क्रिएट करने हैं तो उसके लिए हमें एम आई क्रेस्ट शुरू किया गया था। सो बेसिकली जो ए आई सी है और एम आई क्रेस्ट है काफ़ी हद तक सिमिलर है, बस फ़र्क केवल इतना है कि ए आई सी में जो है स्टार्टअप्स का जो लेवल है वो उतना बड़ा नहीं है, लेकिन जो एम आई क्रेस्ट के अंदर स्टार्टअप्स का लेवल है काफ़ी बड़ा लेवल है जो कि यहाँ पे हम सपोर्ट कर रहे हैं। ये थी पांच पहलें जो कि ए आई एम के तहत ली गई हैं। अब जो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं वो है टॉपिक नंबर सिक्स, और ये है Atal tinkering labs. Atal tinkering labs का जो विजन है, it is cultivate one million children in India as neoteric innovators. Neoteric यानी कि नए आविष्कारों के रूप में हम उनको सामने लाना चाहते हैं कि नए नए आविष्कार ये बच्चे क्या क्या कर सकते हैं। Atal Innovation Mission is establishing Atal Tinkering Labs in schools across India. तो ये भारत भर में, पूरे भारत देश में ये अलग अलग स्कूलों में बनाए गए हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव बड़ा सिंपल है। We want to foster curiosity, we want to foster creativity and imagination in the young minds, and we also want to inculcate skills such as design mindset, computational thinking, adaptive learning, physical computing वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आज की डेट में अगर आप देखें ये वाले कोर्सेज केवल कुछ कुछ एलीट कॉलेजेस में ही अवेलेबल हैं, और अगर ये मान लीजिए विदेश में अवेलेबल हैं तो बहुत ही महंगे प्राइसेस होते हैं जिसके थ्रू बच्चों को बाहर जाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर कोशिश ये की जा रही है कि हम इन स्कूल्स में Atal Tinkering Labs शुरू करना चाहते हैं सो that कुछ इस तरह की स्किल्स, कुछ इस तरह का कौशल हम अपने बच्चों को दे सकें। This is what the ATLs are टारगेटिंग। इसमें जो फाइनेंशियल सपोर्ट है इसमें AIM यानी कि नीति आयोग यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको ग्रांट इन एड देने वाली है, which includes a one time establishment cost of rupees ten lakhs और उसके बाद ऑपरेशनल एक्सपेंस भी दिया जाएगा of rupees ten lakhs for a maximum period of five years to each ATL। Eligibility, schools जो हैं ये क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा मैनेज हैं या फिर कोई ऐसी लोकल बॉडी या फिर किसी प्राइवेट ट्रस्ट के द्वारा मैनेजमेंट है, वो यहाँ पे ATL बना सकते हैं। ठीक है, सो ये है कुछ जानकारी ATLs के बारे में। आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से ये एक प्राइवेट कंपनी है स्काईरिम इनोवेशन, और इन्होंने किस तरीके से Atal Innovation Mission के साथ टाई अप करके Atal Tinkering Lab को एस्टैब्लिश किया है। सो दिस इज हाउ इसमें किस तरीके से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल देखने को मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये एक फोटोग्राफ डाली हुई है, एक स्कूल के अंदर Atal Innovation Mission के तहत ATL एस्टैब्लिश किया हुआ है, I am an innovator नाम से बोर्ड लगा हुआ है। So this is an example to show कि किस तरीके से ATLs काम करते हैं। अगर आप देखें जब इसकी शुरुआत हुई थी उसके कुछ समय बाद की बात है और ये जून 2019 की बात है जब हमने भारत भर में लगभग double eight seven eight schools select किए गए थे जिसमें कि हमने ATLs को एस्टैब्लिश किया था और इसमें से ऑलरेडी कई सारी ATLs ऐसी हैं जो कि कम्प्लीटली एस्टैब्लिश हो भी चुकी हैं। सो लगभग आठ हज़ार आठ सौ अठहत्तर स्कूल्स में ATLs एस्टैब्लिश हो चुकी हैं और अभी कुछ स्कूल्स में बाकी हैं जहां पर एस्टैब्लिश हो जाएंगी। इसके बाद यही नहीं, अप्रैल 2020 की खबर है, इस साल फिर से जो है Atal Innovation Mission के तहत ATLs ने एन आई एन आई सी के साथ, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के साथ कोलैबोरेट करके एक कोलैब कैड नाम से एक सॉफ्टवेयर जो है डेवलप किया था। कैड I am sure आपने सुना होगा, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, जो कैड है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और काफ़ी सारे जो कंप्यूटर इंजीनियर्स हैं ये कैड के बारे में जानकारी लेते हैं और आगे देते भी हैं। ये जो कोलैब कैड है ये अगेन NIC और ATL ने मिलकर एक अपना कोलैब कैड बनाया था जो कि अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है for the Atal Tinkering Labs. And finally अगर आप देखें जनवरी 11 2021 की बात है, नए साल की शुरुआत पे ISRO ने बड़ी घोषणा की कि ISRO is going to adapt 100 Atal Tinkering Labs to promote education in the field of space technology and STEM. So basically इसका फायदा क्या होता है, देखिए Atal Tinkering Labs में बच्चे किसी भी तरह का काम कर सकते हैं, लेकिन जब ISRO ने उनको अडॉप्ट किया है तो ऑब्वियसली इसका फायदा क्या होगा कि जो ये वाली लैब्स होंगी इसमें ISRO असल में स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में, अंतरिक्ष विज्ञान के बारे में लोगों को बता सकेंगे। This is what is targeted over here, जिसके चलते जो बच्चे हैं वो स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में और भी चीज़ें जान सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें ISRO will adopt 100 ATLs across the country to promote scientific temperament among students and encourage them for space education and space technology. और the decision was taken by ISRO and AIM. और यहाँ पर अगर आप देखें स्टूडेंट्स को फायदा क्या होगा, देखिए स्टूडेंट्स को कुछ ना कुछ थ्योरेटिकल तो नॉलेज मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन साथ ही में प्रैक्टिकल नॉलेज भी मिलेगी ऑफ स्टेम। स्टेम क्या होता है? Science, technology, engineering and math की नॉलेज तो मिलेगी ही मिलेगी, साथ में स्पेस एजुकेशन के साथ जुड़े हुए जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं which includes electronics, physics, optics, space technology, material science वगैरह वगैरह, इन सब चीज़ों की जानकारी भी स्टूडेंट्स को मिल जाएगी। अगेन इसका फ़ायदा ये भी है कि अगर आप देखिए सिक्स से लेकर टेंथ क्लास तक के बच्चों को ऐसी जानकारी दे रहे हैं तो वो एटलीस्ट उनको ये पता लग जाएगा कि मुझे टेंथ के बाद क्या करना है। कभी कभार बच्चों को ये मालूम नहीं होता कि टेंथ के बाद should I should I go for medical, should I go for non medical, should I go for arts वगैरह वगैरह। लेकिन अगर आप ऑलरेडी देख रहे हैं कि कुछ बच्चों में रुचि है और अगर आप उन उस रुचि को बाहर अच्छे से निकाल पाएँ तो शायद हो सकता है कि बच्चा आगे जाके प्रॉपरली देख सके कि मुझे टेंथ क्लास के बाद असल में करना क्या है। जिस बच्चे को स्पेस एजुकेशन में इंटरेस्ट आएगा तो वो कहेगा मुझे टेंथ के बाद नॉन मेडिकल करना है और नॉन मेडिकल करने के बाद मुझे किसी अच्छे इंस्टीट्यूशन से एरोस्पेस इंजीनियरिंग मैं करना चाहता हूँ। सो, इस तरीके से आप उनका करियर पाथ भी बना रहे हैं because of this Atal tinkering labs. यही नहीं, ISRO ने यह भी कहा है कि हम साथ में हम जो बच्चों जिनको हम अडॉप्ट करने वाले हैं, जिन लैब्स में जिनको हम अडॉप्ट करने वाले हैं, उनको हम एक्टिवली मेंटर भी करेंगे, as well as we will interact with the teachers in these ATLs for encouraging experiments, brainstorming ideas and spreading awareness in space activities. ISRO chairman Doctor K Sivan ने कहा कि we invite the students associated with these ATLs. इसमें इनफैक्ट एक पुरानी बात आपको बताना चाहूँगा कि ये अभी तो ISRO के चेयरमैन काफ़ी इस चीज़ को लेके अच्छा काम कर ही रहे हैं, लेकिन इसके पहले भी ऐसा हुआ था कि ISRO के चेयरमैन डॉक्टर के सिवन ने इसके पहले भी एक बार कुछ बच्चों को बुलाया था और इन्होंने उनको विटनेस करवाया था the launch of one of its rockets from the Satish Dhawan Space Centre, a space port at Sriharikota. जो श्रीहरिकोटा में हमारा एस डी एस सी है, वहाँ पर से एक लॉन्चिंग टाइम पे कुछ बच्चों को बुलाया गया था ये बताने के लिए, दिखाने के लिए कि किस तरीके से ISRO काम करती है। So it's a very very novel initiative मैं समझता हूँ जिस तरीके से ISRO ने यहाँ पे बड़ा कदम लिया है। हम यही आशा करते हैं कि आगे जाके कोई और बड़ा इंस्टीट्यूशन, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें भारत में डीआरडीओ है, फॉर एग्जांपल बात करें कोई बड़ी पीएसयू है, ओएनजीसी है, एनटीपीसी है, अगर ये बड़ी बड़ी पीएसयूज कुछ ऐसे कदम उठाती हैं जिसके चलते वो इन लैब्स को अडॉप्ट करती हैं तो यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छे आउटकम्स देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। आई होप आपको नॉलेज मिल गई होगी what exactly are the Atal Tinkering Labs. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.